हे गाईज के सब सभी लोग वेलकम बेक टू एनादर गेमपले वीडियो तरगेज आज हम दुबबारा से खेलने वाले हैं इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D और गाईज आज की स्टोरी काफी इंट्रेश्टिंग होने वाली है अगर अपने वीडियो का विदाट लाइक न मैं अभी बड़िया हूँ और यह बाइक किसका है मेरा है क्या तिरा बाइक है तुने बाइक कब ली कल ही लिया है मेरे पापा ने मेरे को दिलाई है दसलाग का बाइक है सच में राहूल क्या बाइक दिलाई है तरे पापा ने मैं तो कभी सपने में भी नहीं सोच सकता कि मे पापा मेरे को बाइक दिलाएंगे यार कितना सुंदर वाइक है भाई मैंने तो भी जिन्दगी में नहीं देखा इतना बाइक नहीं तो मुझे एक दिन के लिए दे सकता है तो मुझे बहुत आसानी होगी वापर जाने में अब भी पागाले क्या मैं अपना 10,00,000 का बाइक किरे को दूंगा पता नहीं तू कहां पर जाके गिरा देगा मैंना दस लाग का पुरा नुखसान हो जाएगा भाग यहां से एक काम कर तू अपने बाप को जाके बोल बाइक खरीदने को साला गरीब कहीगा तू पहले अपना उकाद बना ले मेरे बाइक में बैठने की अरे बाइ तू आइसा क्यों कर रहा यार चल मैं जा रहा हूँ मैं तरे बाइक में कभी नहीं बैठोंगा यार तोड़ दे तू मेरे को मैं तरे बाइक में कभी नहीं बैठोंगा आने अपने जिंदेगी में भी नहीं सोचा था कि मेरा दोस्त ऐसे बदल जाएगा सिर्फ एक ब आप बेटा इसे चिल्ला क्यों रहा है? अब तुछे तो पता है तेरे पापा कर बहुत नौकरी नहीं है अब तेरे को बाइक कहा से दिलाएगा? बेटा थोड़ा दिन रुग्चा तेरा पापा कोई नौकरी ढून लेगा उसके बाद तेरे को बाइक दिलाएगा मैं कुछ नहीं सुनने बाला तुम लोग कई सभी मेरे को बाइक दिलाओ नहीं तो मैं कभी घर वापस नहीं आउंगा मैं अभी जा रहो अपना साइकल लेकर तुम पापा को भी बोल देना मैं कभी घर वापस नहीं आउंगा गरो मेरे को बाइक नहीं दिलाए मैं अभी जा रहो अपना साइकल लेकर कभी वापस नहीं आउंगा कभी नहीं आऊंगा मैं बता रुआ आज मैं कभी नहीं आऊंगा अगर मेरे को बाइक दिलाओगे तभी मैं वापस आऊंगा वरना मैं कभी वापस नहीं आऊंगा पता नहीं पापा ने मेरे को क्यो बाइक शोरूम के सामने बुलाया किया मेरा पापा मेरे को बाइक दिलाने वाला है मेरे को तो नहीं लगता क्योंकि मेरे पापा का जौब चला गया है नौकरी चला गया है तो मेरे पापा कहा से मेरे को बाइक दिलाएगा पता नहीं मेरे को प्यापके कियों बुलाया है अगर मेरे को बाइक ने दिलाए तो मैं दोबारेस आ जाओंगा मैं घर पापस नहीं यह नहीं बहुत देखते देखते पापा नी दो चाबी और यह बाइक तेरा ही है जा चला लेusanेब अरे ठापा साच भोल हा सच बोल रहा हूँ लेकिन पापा आपका तो जौब नहीं है आप मेरे को बाइक कैसे दिलाए वह बाद में बताऊंगा अभी तुझा अपने बाइक से मौझ कर अरे पापा आप तो सच में यार मेरे को बाइक दिला दिया थैंक्यू पापा मैं आपका आईसान कभी नहीं अरे बेटा कोई बात नहीं मैं तो हमेशा तरे को खुशी देखना चाता हूँ अब जा तु अपने बाइक लेके मौझ कर तुझे जहा जहा जाना है अपने बाइक लेके वहाँ बहाँ जा अरे टपू के पापा तुमारे पास तो पैसा नहीं था फिर भी तुमने उसको ब बाइक दिलाया लेकिन ये बाद चप्पू को बताना मत ठीक है अच्छा ठीके नहीं बताऊंगी आप अपने ख्याल रखना पापा ने नया नया बाइक दिलाया आज तो पूरा सीठी गुमूंगा बहुत मौझ करूंगा किसी ने सोचा भी नहीं होगा मैं इतना मौझ अपने दोस्तों को दिखाओंगा देख भाइ मेरे पापाने मेरे को बाइक दिलाई है इतना मौझ करूंगा ना किसे ने सोची भी नहीं होगी चलो पहले तो चलते अपने सड़क से और देख अपना जो दौस्त है मतलब यार है वह कहां पर है सब को आज दिखाओंगा कि म मम्मी मम्मी बहुत दर्द हो रहा है मम्मी मैंने गलत किया मम्मी आपसे जगड़ा करके मैंने बहुत गलत किया मैं आपसे ऐसा नहीं करूंगा मैंने बहुत गलत किया मैंने पापा को भी रोलाया आपको भी रोलाया मैं अब ऐसा कभी नहीं करूंगा मुझे अपना गलती का सजा दे दिया है मैं बाप से ऐसा कभी नहीं करूंगा मैं बाप से कभी नहीं बाइक मांगूंगा कभी कार भी नहीं मांगूंगा मैं बाप से कभी कुछ भी नहीं मांगूंगा मैं बच्छा बेटा बन जाओंगा और दोस्तों आप लोग भी जिद मत करना अपने ममी पापा कियोए आपके ममी पपा हमेशा आपको अच्छा देखना चाते है आपको खुश देखना चाता है कभी कभी आप भी कुछ उनके लिए सस्परीफाइस करना कभी कभी आप्पी अपने मम्मी पपा को खुश मामी पाबा की बात हमेशा सुनिए क्योंकि वो आपको हर चीज देने की कोशिश करता है और कभी अगर वो आपको कुछ देने में असफल रहता है तो उनकी मजबूरी को समझीए गाइस आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लेगी तो वीडियो को कर सब्सक्राइब मिलते हैं अगरे वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइ